साथियों गुड मॉनिंग, कैसे हैं सभी लोग, उमीद है सभी लोग मस्त होंगे, स्वस्त होंगे, और अभी तो लोकडाउन दुबारे लगने वाला है, तो सभी अपने घरों में होंगे, और बहुत सारे लोग मुझे पहले से जानते हैं, आपका प्यार मुझे मिलता है, औ लेकिन बहुत सारे आज नहीं साती भी हमारे से जुड़े होंगे, उनकी जानकारी के लिए मैं बता दूँ, मैं मोहन नागर हो गाजवा से, और सातीयों अभी तगरीबन तगरीबन साथ साल का समय हो चुका है, फोरव लिविंग पड़क्स के साथ एक बहतरी जरनी को सुर समाना होता है जैसे लिक्विड को हम नापते है लिटर में, ठोजवस्तु को नापते हम केजई में, ऐसी घूट फैत को ये लिद्ध को नापते है में ओमेगा फैटलम सबा रॉट होता है हमारी body में fat soluble vitamins को absorb कराने में मदद करता है हमारी body में दो तरीके के vitamins जाते हैं fat soluble और water soluble fat soluble vitamin vitamin A अगर हमारी body में fat content नहीं होगा good fat नहीं होगा तो हमारी body में vitamin A खाएंगे तो सही लेकिन body में जाके लगेगा नहीं और जब तक बॉडी में विटामिन A नहीं लगेगा तो हमारी आखें कमजोर रहेंगी एक समय ऐसा था कि जब 50-60 साल की उमर में चस्में चड़ते थे लेकिन अभी 5 साल के बच्चे की आखों पे भी चस्में चड़े हुए क्यों चड़े हुए है क्योंकि उसकी बॉडी में फैट का कंटेंट कम है जिसकी वज़े से उसकी बॉडी में विटामिन A उतनी प्रॉपर तरीखे से एब्जॉब नहीं हो रहा है अब कहते हैं कि बच्चा तो भी पैदा हुआ है उसकी बड़ी में फैट कैसे कम हो गया कैसे विटामिन A कम हो गया तो अभी पैदा होने से मतलब नहीं है लेकिन उसकी मदर की बड़ी में भी विटामिन A की कमी थी क्यों के में थी, क्योंकि मदर की बॉड़ी में भी गुड फैट कम था, इसी वज़े से बच्चे की बॉड़ी में विटामिन A की कमी आई, विटामिन D, अगर विटामिन D की कमी रहेगी, तो हमेशा हड़ियां कमजोर रहेंगी, प्रॉपर तरीके से वो डवलप नहीं होंग प्रॉपर तरीके से वो काम नहीं करेंगी और आपने देखा होगा पहले समय में जो बच्चे गिर जाया करते थे तो कोई फरग नहीं पड़ता था वो कपड़े जाड़ करके उठकर के फिर दोड़ना शुरू कर देते थे तो बच्चा अगर बैट से नीचे गिर जाता है तो हड़ी क्रैक हो जाती है हड़ी तूट जाती है तो जब हड़ी तूट जाती है तो बार-बार डॉक्टर के पास ले जाना पड़ता है तो बार बार मोسم जैसे बदलेगा, मोسم के साथ बदलने के साथ बहुत सारे flu, virus इस तरीके की चीज़े हमारी बाड़ी में बार बार लगेगी. अभी करोना क्या है? एक वाइरस है? एना ऐसे ही तरह-तरह की बिमारी हमारी body में लगती रहेंगे, आपने देखा होगा एक वेक्ती, एक घर में अगर 10 लोग रहते हैं, तो उनमें से एक दो लोग अक्सर बिमार रहते हैं, लेकिन बाकी सब लोग स्वस्त रहते हैं, वो एक दो लोग अक्सर बिमार क्यों रहते हैं कि उनकी बॉड़ी में गुड़ फैट की हमें हैं सा कमी रहती है जिसकी वजह विटामिन A खाने के बाद भी वह प्रॉपर एबजॉब नहीं होता जिसकी वजह वजह लोगों से लडने की चमता हमेशा कमजोर रह जाती है और जिसके वजय से हो बार-बार बिमार रहते हैं हमारे blood के flow में help करता है और अगर vitamin k के कमी रहेगी तो blood के flow होने में हमें दिक्षत आएगी इसके अलावा fat हमारी body में जाकर के हमारा secure system आपने कभी भी देखा होगा कोई भी वेक्ति अगर सफर कर रहा है सफर करते हुए कोई accident हुआ accident होने के बाद directly कोई organ hit नहीं होता है यह नहीं पता जलता है kidney में जाकर के छोट लगी kidney puncture होगी या heart में जाकर के छोट लगी या liver पे जाके छोट लगी ऐसा नहीं होता हमारी skin के अंदर एक अंदर protection की layer होती है basically वो good fat की बनी होती है वो protection की layer हमारे organs को बचाती है बाहर कोई भी injury हो उससे directly हमारे organ effect ना हो organ के उपर और साथी साथ skin के अंदर एक layer होती है आपने अक्सर देखा होगा जब कोई छिल जाता है तो उसकी skin के अंदर से white white परकार के layer निकल के आता है वो white layer protection की layer होती है साथी सार हमारी body के temperature को maintain करती है अभी आप देख रहे हैं बाहर 42, 43, 44 तक का temperature जा रहा है लेकिन हमारी body का 37 ही है बाहर आप देखते हैं कि माइनस में temperature चला जाता है कभी कभी 2, 3, 4, 5 तक temperature रह जाता है लेकिन हमारी body का temperature 37 ही है इसका मतलब यह है कि हमारी body में thermal power को control करने के लिए हमारी body की heating को maintain करने के लिए कुछ protection की जरत होती है वो होती है omega 3 or omega 9 से बनती है लेकिन आपने अकसर देखा होगा कि किसी-किसी वेक्टियू को यह तो बहुत जदा ठन लगती है बहुत जदा गर्मी लगती है इसके मतलब उसकी body में good fat की कमी है आपने साथी साथ बहुत सारे लोगों को देखा होगा बहुत सारे लोग दरसल क्या है good fat को समझने के लिए अगर internal हम जाते हैं तो internal जाने के लिए कुछी जो को और समझना पड़ेगा जैसे की हम बात करते हैं हमारी body में जितनी भी नलीकाएं हैं नसें हैं तीन परकार की basically body में नलीकाएं होती हैं एक को कहते हैं arteries जो हमारे heart से pure blood और साथी साथ nutrient को लेकर के जाती है उनको बोलते है arteries oxygen वो साथ में blood के साथ flow होगा और साथी साथ nutrient flow होगे लेकिन वहाँ से जो carbon dioxide को वापिस लेकर आती है और waste material को वापिस लेकर आती है उनको बोलते है veins arteries और veins और जो दोनों जाकर के वहाँ मिलती है arteries और veins उनको बोलते हैं capillaries साथियों studies बताती हैं कि एक इंसान के अंदर एक human body के अंदर अगर उसकी arteries veins और capillaries इन तीनों को एक साथ जोड दिया जाए तो ये दो चक्कर लगा सकती है किसके हमारी body के नहीं नहीं किसके चकर लगा सकती है दो हमारे घर के नहीं नहीं हमारे मौले के नहीं हमारे सहर के दो चक्कर लगा सकती है नहीं नहीं इसके हिंदुस्तान के नहीं पूरी दुनिया के नहीं इस पृत्वी के दो चक्कर लगा जा सकते है क्या वाकई जब मैंने पहली बार इसको पढ़ा तो मुझे भी सौक लगा था एक human body में इतनी लंबी नसे हो जाती है कि पूरी पृत्वी के दो चक्कर लगाए जा सकते हैं येस अब आप सोच के देखिए जब एक human body के अंदर इतनी बारिक बारिक नसे हैं सबसे बारिक नसे होती है हमारी eyes की हमारे brain की हमारे liver की, हमारे lungs की है ना, हमारी kidney की इसमें बारिक बारिक नसे होती है अब किसी भी बारिक नसे में अंदर जाएगा blood जाएगा तो वो क्या लेके जाएगा oxygen लेके जाएगा, साथ ही साथ nutrient लेके जाएगा, है ना अगर हम दो मिनट के लिए नाक बंद करें तो क्या होगा, बंद करके देखी जाएगा निकल लेंगे न, ऐसे ही अगर हमारा कोई organ दो मिनट के लिए अपनी नाक बंद कर ले हमारे organ की नाक क्या है हमारी वो नसे, जिससे blood flow हो रहा है क्योंकि blood के साथ ही तो oxygen जा रहा है उसी के साथ तो nutrient जा रहा है तो क्या होगा, वो भी निकल लेगा अचानक रात और रात heart fail हो जाते हैं अचानक रात और रात kidney fail हो जाती हैं liver fail हो जाते हैं brain hemorrhage हो जाता है, brain fail हो जाते हैं सारी समस्याइं क्यों आ रही हैं आज के समय में क्योंकि कहीं ना कहीं blood के अंदर impurities हैं हमारी नसों के अंदर impurities हैं क्या होता है जैसे आपने motor के अंदर summer civil के अंदर pipe लगा हुआ देखा होगा तो कुछ दिन बाद तो शरावे से बनाची स्पर्षेट परियए. अगर किसी भी नश में जाकर वो अंदर जमाया होगा, तो क्या होगा, वो बलड को प्रहपर तरीके से फोलो नहीं होने देगा. और जब blood proper तरीके से flow नहीं होगा तो क्या होगा जैसे example के तौर पर हम आपको समझा रहा हूँ ताकि किसी भी विक्ति को यह समझ में आए जैसे एक road है उसके उपर सवारियां चल रही है गाडियां चल रही है लेकिन कुछ दिन बाद क्या होता है उस road के बराबर में बहुत सारी दुकाने खुल जाती है और दुकानों के सामने ठेलियां लग जाती है कोई सबजी बेच रहा है कोई फल बेच रहा है तो अभी क्या होगा जितनी आसानी से पहले वहिकल चल रहे है तो अभी उतनी आसानी से नहीं चलेंगे और कुछ गाडियां समाल लेने के लिए भार रुख जाएंगी तो फिर ट्रेफिक जाम हो जाएगा इस ट्रेफिक को खोलने के लिए बाहर से, सेर के बाहर से एक हाइवे बनाया जाता है लेकिन जब वोई इस्ति बाहर भी आ जाएगी बाहर भी दुगाने बन जाएगी बाहर भी ऐसी ट्रैफिक लगेगा तो फिर और कुछ रास्ता निकाला जाएगा ऐसे ही सातियों जब हमारी बॉडी में यह bad cholesterol जमता है तो यह नसों की दिवारों पर जम जाता है गर्ट हमारी बॉडी में जा रहा है जो हमारे और गर भी आधी Nikki लेकर जिम्रीन कुछ को मिल पता है और कभी-कभी उसे खांग भी नहीं पाता क्योंकि प्रॉपर ब्लैट फ्लो नहीं हो पाता है पिर ऐसे में क्या होता है हमें कैसे पता चलता है हमें पता चलता है कि हम दोड रहे हैं तो कुछ पेन हो रहा है है ना चेस में पेन होना शुरू हो गया क्योंकि blood प्रॉपर तरीके से follow नहीं हो रहा है oxygen प्रॉपर तरीके से नहीं है है हम भूलना शुरू कर देते हैं चाबी हाथ में ले रखी है, चाबी भूल रहे हैं, चस्मा सर के उपर लगा रखा है, चस्मा ढूंड रहे हैं, फॉन पर बात कर रहे हैं, और फॉन ही ढूंड रहे हैं, जूते पहन लखे हैं, पैरों में और जूते ढूंड रहे हैं, गाड़ी चला रहे हैं, सामने गड़ा रोगना चाह रहे थे ब्रेक मांना चाह रहे थे नहीं वार पाएंग क्योंंकि भूलना सुरू कर दिया हर्ड में कि घोक्रता समयन लगा क्कों क्मणा फॉल ना होता है तक तरह के संज सांस योई दर दो रहा है, इधर की तरफ दर दो रहा है, बैठने में दर दो रहा है, सांस लेने में दर दो रहा है डॉक्टर साब कहते हैं जी इसके लिए तो एंजियोग्राफी करनी पड़ेगी, ये चेक करना पड़ेगा क्या है फिर दोक्टर साब चेक करके बताते हैं जी देखो आई ऐसा है आपका 60% ब्लोकेज हो चुका है अब कभी भी आपको जो ना इस्टन डलवाने या चले डलवाने की नोबत आ जाएगी और फिर दीरे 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 वो एक दवाई दे देते हैं कि दवाई खाते रहो ब्लेट थिकनिंग की और ब्लेट आपका पतला रहेगा तो यहां रुकावट नहीं होगी यानि कि जो गाड़ी थी उसकी चोड़ाई जादा थी अभी चोड़ाई उसकी कम कर दी है यानि कि पदली गाड़ी होगी तो आराम से निकल जाएगी लेकिन कुछ दिन बाद वो जब भीर लग रही थी तो और ज़्यादा भीर लग जाएगी और चले लिलने के बाद भी क्या होगा यानि कि जबरदस्ती जबरदस्ती वो रोड को चोरा करा गया आप देखते होंगे किसी बेजार में जब पुलिस वाले आ जाते हैं तो वो रिक्सा वाले वो ठेली वाले वो गाड़ी जो रोड पर लगा रखे हैं वो अचानक भग जाते हैं इदर उदर भग जाते हैं लेकिन बाद में फिर आ जाते हैं वो क्योंकि अगर आपने बाइदवे बाइपास करवा भी लिया तो ट्रैफिक वहां भी लग जाएगा और जब ट्रैफिक वहां भी लग जाएगा तो वहाँ भी बीड़ो जाएगी और जब वहाँ भी बीड़ो जाएगी तो फिर आपको और एक बाई-पास करवाना पड़ेगा समाधान क्या है पर्मनेंट समाधान क्या है पर्मनेंट समाधान ये है कि ये जो कॉलिस्टॉल जमा है ये जो बैड कॉलिस्टॉल जमा है नसों के अंदर अगर ये बैड कॉलिस्टॉल नसों के अंदर जो जमा है ये ही नसों के बाहर निकल जाए यह जमा हुआ फैट ही बोडी से बाहर निकल जाए तो समस्यागा समाधान है इस जमे हुए फैट को इस बैड फैट को केवल एक फैट निकल सकता है उसको कहते है गुड फैट जिसको ओमेगा 3 और ओमेगा 9 के नाम से हम जानते हैं अब बहुत सारे रिसर्च वी तो पता चला के जी गुड फैट जो है डालों में भी मिलता है लेग्यूम्स में मिलता है बीन्स में मिलता है तो बहुत सारे लोग ने डाले खानी शुरू कर दी लेग्यूम्स खाने बीन्स खानी शुरू कर दी और उनके चूरन मुरन बना करक लेकिन रिसर्च यहां भी नहीं थमी रिसर्च और आगे बड़ी तो पता चला जी अलसी के अंदर अलसी के अंदर बहुत अच्छी मात्रा में ओमेगा 3 मिलता है लोगों ने फ्लैक सीड के नाम से अलसी के बीच बेचने सुरू कर दी लेकिन रिसर्च यहां भी नहीं थमी पता चला के भई फिस के अंदर ओमेगा 3 अच्छी मात्रा में होता है है ना तो कुछ लोगों ने गाउं के जोड में मचलियां पाल नहीं सुरू कर दी वहां से जो उनका फिस वाइल निकाल करके यूज करना सुरू कर दी तो पता चला जी गाउं का जोड जो होता है उसमें गंदा पानी भी जाता है गंदा पानी जाता तो उसमें मरकरी चली जाती है और अगर मरकरी किसी के ब्रेन में चला जाए तो बंदा कोमा में चला जाता है तो बहुत सारे लोगों ने साफ पानी में मचलियां पानी शुरू कर दी लेकिन बात वहां भी नहीं बनी और रिसर्च आगे बढ़ी तो रिसर्च में पदा चला कि जो ठंडा पानी होता है उसके अंदर जो मचलियां होती है उसमें जितनी दो इस्पेसल परकार की मचलियां होनी चाहिए सेल्मन और टुना फिस उनके अंदर से फिसोयल बहुत अच्छी मातरा में मिलता है लेकिन फॉरवर ने यहां भी फिसोयल बनाना शुरू नहीं किया निकालना शुरू नहीं किया रिसर्च और आगे बढ़ी पर तो पदा चला एक ऐसा समुद्र है अट्लांटी का महासागर है जहां नौ महीने रात होती है और तीन महीने दिन रहता है वहां इतनी ठंड पढ़ती है कि हमेशा माइनस में टेंपरेचर रहता और उपर कैई-कैई फुट की बरफ जम जाती है उसके अंदर दोस्तों जो मचलियां होती है उनका टेमपरेचर कितना घरम होता होगा इसलिए बहुत सारी कंपनिया जो फिस ओईल बनाती है उसके उपर पहले से लिखा होता है कि इसको गर्वती महिला को ना दे हैं इसको बुजरुगों को ना दे हैं क्यों क्योंकि वो बहुत ज़दा गर्म होता है और गर्मियों में तो इस पेसली omega 3 नहीं खाना चाहिए ऐसा लोग भी बोलते हैं वो बहुत जादा अगर्म रहता है लेकिन फॉरवर की रिसर्च यहां भी नहीं था में फॉरवर नहीं रिसर्च किया कुछ मातरा में ओमेगा-9 मिलाया ओमेगा-9 का मतलब ओलिव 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 से वो लिया जतुन के तेल से और ओमेगा-3 मिलाया तो दोनों का कॉंबिनेश क्या है कि अभी ओमेगा-3 अभी फिस-ोईल ना ना रहो रहा है रह रहाए अभी यह कॉड़ ओका कर क्योंकि कंपनी एक त्रशाड़ ने कॉड़ें पर और तो के-सी कैसी उसके कuyuElet कैसी होगी हॉगी अच्छी quality होगी वाकई ही क्योंकि बहुत सारे देशों में non vegetarian लोग जादा रहते हैं बहुत सारे देशों में vegetarian लोग जादा रहते हैं लेकिन एक ही उपड़ है कि एक ही देश से जाकर के एक सो सारे देशों में जा रहा है और लोग उसको यूज कर रहे हैं तो वाकई ही वो अच्छा होगा यह है फॉरवर का Arctic C इसको कौन-कौन खा सकता है इसको हर वो विक्ति खा सकता है जिसके पास एक हाट है आप मैंसे है किसी के पार अच्छा सभी के पास है तो आप सभी लो है उसका ब्रेन बड़ा साफ रहेगा मैंने अपनी वाइफ को दिया था बीबी होने से पहले वाकई बहुत अच्छा रिजल्टी इसका देखा गया है है और बच्चा भी बड़ा हेल्दी रहता है उसके अंदर भी किसी भी विटामिन्स मिनलेल्स की कमी नहीं आती उसकी ब थाकावट जादा है वो वेक्ति इसको ले सकता है काफी अच्छा है उसमें मदद करेगा हर वो वेक्ति ले सकता है जिसको ठंडियों में ज्यादा ठंडी लगती है और गर्मियों में ज्यादा गर्मी लगती है ऐसे वेक्ति को ये उसकी थर्मल पावर मजबूत करने में हे एक fat soluble vitamin है vitamin E जब vitamin E, vitamin C के साथ जाता है तो अंदर जाकरके वो elasticity को बढ़ाएगा साथ में elastin और collagen को बढ़ाएगा जिसके वज़े से चेहरा जो loose पन है वो tight हो जाएगा और साथी साथ puffiness पैदा करेगा यानि कि गुदगुदा पन पैदा करेगा और साथी साथ चेहरे की चमक भी बढ़ जाएगी है ना तो अगर किसी को चेहरे की चमक बढ़ानी है तो वो भी इसको ले सकता है normal साथीों ये कोई दवाई नहीं है दवाई कहना इसकी बेज़ती है क्योंकि ये दवाई तक आपकी body ना पोचे उसके लिए आप इसको खा सकते हो ये खाना है ये एक पोचन देगा आपकी body में दवाईयों तक आपकी body जाए ही ना उसके लिए अगर आपको इस्तेमाल करना है तो ये best product है आपके लिए साथ ये बहुत सारे लोग कहते हैं जब तक वो बिमार नहीं होते हैं तब तक किसी भी पड़की कोई value नहीं समझते हैं किसी भी वेक्ती की जेब में अभी 2000 रुपे नहीं होगा इसको purchase करने के लिए लेकिन अगर कोई अचानक से heart disease आजाए अचानक से कोई problem आजाए तो रातो रात 2-3 लाग रुपे खटा हो जाता है बैंक बंद होने के बावजूद भी पता नहीं फिर वो कहां से आगया क्योंकि एकावत बनी है मरता क्या ना करता यानि कि जब मौत के मूँ में दोनों पैर चले जाते हैं पैकती सोचता है मुझे खा लेना चाहिए अभी मैं इसको बता रहा हूँ तो बहुत साले लोग बोलेंगा अभी तो हम स्वस्त हैं जब तक वो लाल वाली बत्ती सह सम्मान के साथ हटो बचों की तरह नहीं आएगी और जब तक हमें ले जाकर इस टेशर पर जाकर लिटाया नहीं जाएगा और जब तक बोडी को डॉक्टर खुल के यह नहीं बोलेगा यह सलेंडर फट चुका है यह नली फट चुकी है जब तक हम बिमार मानते ही नहीं अपने आपको सातियों अगर उस स्टेश तक नहीं जाना वो लाल वाली बत्ती आपको नहीं चाहिए आपको हमेसा स्वस्त रहना है हमेसा अच्छा फील करना है तो आपके लिए यह आक्टिक सी बैस्ट पोड़ेक्ट हो सकता है साती सात आप अपने उन सभी सातियों को दे इसके फायदे बता सकते हैं जिनको इसकी जरत है किसको जरत है हर उस वेक्ति को जरत है जिसके पास हाट है जिसका बिलेड फ्लो हो रहा है जिसके बिलेड में ऑक्सीजन की मातरा जा रही है जिसके बिलेड में न्यूट्रियन की मातरा जा रही है किस किस के में जा रही है सब के में जा रही है यानि ये हर वेक्ति की ज़रत है कुछ लोग ज़रत में भी खा लेंगे कुछ लोग मजबूरी में खाएंगे जब डॉक्टर साब बोल देंगे बस अब कुछ दिन के महमानों अखरी गिंती गिनना शुरू कर दो, तब भूढ़ेंगे, और वो कहां गया भाई साब, वो मोहन अगर कहां है, जो आर्टिक्सी के फाइदे बता रहा था, फिर मुझे मैसिज करेंगे, अब कुछ हो सकता है क्या, आप डॉक्टर साब ने बोल दे चले डलवालो, अब कुछ अगर रोज भर पेट खाना खाएगा, तो वो भूग से नहीं मरेगा, ऐसे ही जब आप इसको खाएगे, गुड फैट को जब आप अपनी बोडी में लेंगे, तो आपकी बोडी में बैड कोलिस्तोल जमा ही नहीं होगा, तो आप डिसीज की तरफ की जाएगे, तो आप इस इसकी एज नहीं है, हाँ, बच्चे को 18 साल की उमर के बाद देना चाहिए, क्योंकि इसका कैप्सुल बड़ा, बच्चे को सटकने में दिक्कत होती है, बागी इसको कोई भी ले सकता है, एक सुबह और एक साम को पानी के साथ ये लेना चाहिए, लेकिन दोस्तों इसकी अपने हाट को किसी चोर के हाथ में मत दे देना, सस्ते के लालच में अपनी जिंदिकी को दाओ मत लगा देना, सस्ते के लालच में कहीं फश मज जाना आप भी, बहुत सारे लोग एमेजोन, फिलिप कार्ड इस तरीके की सोसल नेटवरकिंग साइट के उपर इसको डुपल परचेज करें, तो याद रखेगा अपने नाम के बिल के साथ परचेज करें, क्योंकि यहाँ पूरी दुनिया में सत्यवादी हरिश्चन कोई भी नहीं है, पैसे के लालच में सब की नियत बदल जाती है, अपने नाम के बिल के साथ करें, आप इसके परचेज करेंगे, त तो सायद सिकायत करने का मौका नहीं मिलेगा। क्योंकि कहते हैं आज तक पैरसूट की, किसी ने कंप्लेंट नहीं करिए कि आपका पैरसूट नहीं कुला, नहीं कुला तो नहीं कुला निकल लिए। ऐसे ही कंप्लेंट करने का साथ मौका नहीं मिले। इसलिए और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं, आप डारेक्ली आए हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाकर आप इसको परचेज कर सकते हैं, साथी साथ इसको लोगों को रिक्मेंट करके बहुत अच्छा पैसा कमाना चाहते हैं, तो आप मेरे टीम क बच्चे के बाद, क्योंकि वह सटक नहीं पाएंगे, साथी आपने मेरी इस वीडियो को देखा, मेरे साथ बने रहे हैं, मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत कुछ समझ में आयेगा, और समझ में आया भी होगा, और रोजाना अब हम 9 बजे मिलते हैं, कल भी मिलेंगे, ठ साथे साथ आप चैनल पर नहीं हैं, तो इसको सस्क्राइब भी करिएगा, और देखिए, आप लोग अभी तक रुके हुए हैं, अभी तक सीख रहे हैं, अभी तक समझ रहे हैं, तो उसके लिए बहुत-बहुत धन्यवाद, थैंक यू, थैंक यू बेरे मिच,